रो पड़े इसान किसन जी हां गाई जब BCCI ने उन्हें अपने कंट्रेक्ट लिस्ट में सामिल नहीं किया तो इसान किसन बीडियो काल पर रोई सर्मा से रोने लगे जिसका मतलब यह होता है दोस्तों की BCCI के तरफ से इसान किसन को कोई भी सेलरी नहीं मिलेगी और वे टीम इंडिया के साथ नहीं केलेंगे बता दे दोस्तों की BCCI ने इसान किसन पर बयान देते हुए कहा कि इसान किसन को कंट्रेक्ट लिस्ट से हटाने के हमने दो कारण बताया है पहला काराड यह है कि जब हमने उन्हें डोमेस्टिक क्रिकेट और रर्जी क्रिकेट खेलने के लिए कहा तो वो हमारी बात नहीं सुने और दूसरा काराड यह है कि जब उन्हें हमारी तरफ से कॉल किया गया तो उन्होंने हमारी कॉल का कोई जबाब नहीं दिया इसलिए हमने उन्हें BCCI के contract list से बाहर कर दिया है जिसके बाद दोस्तो इसान किसन भारती कप्तान रोईस सरमा से बीडियो कौल पर बात करते हैं और रोते हुए करते हैं कि मैं फिर से टीम इंडिया के लिए खेलना चाता हूँ तो गाईज इससे तो यह पता चल जाता है कि इसान किसन भी केवल पैसों के लिए ही खेलते हैं और जब उन्हें BCCI ने अपने contract list से बाहर कर दिया तो उनका दर्द छलक कर बाहर आने लगा इस पर आपकी क्या रहा है दोस्तो आप में नीचे comment box में comment करके जरूर बताएं